तो दोस्तों एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है RightCivilEngineering चैनल में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Brick Bat Coba waterproofing के बारे में। हमारे बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के प्रोजेक्ट में Brick Bat Coba एक कॉमन सा आइटम है। Brick Bat Coba जो है वो काफ़ी ट्रेडिशनल मेथड है। इसका हम काफ़ी सालों से छत के waterproofing के एप्लीकेशन में यूज करते आ रहे हैं और ये काफ़ी इफेक्टिव और रिलायबल waterproofing है। और दोस्तों इस वीडियो में मैं Brick Bat Coba से रिलेटेड तीन पॉइंट के बारे में बताऊंगा और ये तीनों पॉइंट ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट हमारा है Brick Bat Coba करने के लिए हमें कौन-कौन से material की जरूरत पड़ती है। दूसरा पॉइंट हमारा है Brick Bat Coba करने का क्या प्रोसीजर है, कैसे हम Brick Bat Coba करते हैं स्टेप बाय स्टेप। तीसरा पॉइंट जो हमारा है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बारे में भी अक्सर लोगों ने मुझसे पूछा है, सर मेरी 1000 स्क्वायर फीट की स्लैब है या 500 स्क्वायर फीट की स्लैब है तो मुझे बता दीजिए कितनी उसकी Cost आएगी अगर हम Brick Bat Coba कराते हैं। तीसरे पॉइंट के बारे में मैं वीडियो के अंत में एक्सप्लेन करूंगा। अगर आप Brick Bat Coba कराते हो किसी स्लैब की तो उसका जो पर स्क्वायर फीट Cost आता है Brick Bat Coba का वो कितना आएगा, इसको आपको मैं अंत में वीडियो के बताऊंगा और आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। और आज का जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला उन लोगों के लिए जो अपने घर का भी कंस्ट्रक्शन करा रहे हैं और एक साइट इंजीनियर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, कैसा उनका सुपरविजन होना चाहिए, इसके बारे में भी हम समझेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम समझेंगे Brick Bat Coba करने के लिए हमें कौन-कौन से material की ज़रूरत पड़ती है। कोबा करने के लिए हमें cement, brick bat, brick bat में आपको ध्यान देना है जो भी आप brickbat मंगा रहे हैं कोबा करने के लिए तो जो आपके brickbat हैं तो उनकी जो क्वालिटी है वो गुड होनी चाहिए। और जो हमारा तीसरा material है वो हमारा है कोर सैंड। कोर सैंड में भी आपको ध्यान देना है जो भी आप कोर सैंड मंगा रहे हैं वो साफ़ होनी चाहिए, उसमें किसी भी प्रकार का सिल्ट कंटेंट ज़्यादा ना हो और जो उसके पार्टिकल्स हैं वो ज़्यादा कोर्स भी ना हो। आपको मीडियम क्वालिटी की जो सैंड है उसको आपको यूज करना है कोबा करने के लिए। और चौथा पॉइंट हमारा है waterproofing कंपाउंड। तो जनरली हम लोग इन्हीं material का यूज करते हैं Brick Bat Coba waterproofing करने के लिए। तो चलते हैं आगे, कोबा करने का जो एक राइट मेथड है उसके बारे में थोड़ा समझते हैं। पहले स्टेप में कोबा करने से पहले आपको अपनी छत की सरफेस को प्रॉपर प्रिपेयर कर लेना है और आपको चेक कर लेना है एक बार किसी भी प्रकार का लूज सीमेंट मोटार या सीमेंट की स्लरी जो है वो सरफेस पे ना हो। प्रॉपर आपको छत की सरफेस को क्लीन कर लेना है। जब आपकी छत क्लीन हो जाए तो आपको छत की एक बार धुलाई भी कर लेना है, जिससे जो आपके डस्ट के फाइन पार्टिकल्स हैं वो प्रॉपर रिमूव हो जाएं सरफेस से। और आपको प्रॉपर लेवल की मार्किंग कर लेनी है। और जो एक साइट इंजीनियर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उनको करना क्या है, जो भी लेवल की मार्किंग हुई है उसको एक बार प्रॉपर चेक कर लेना है कि जो हमारा लेवल है वो सही है कि नहीं। छत की धुलाई का जब काम कंप्लीट हो जाता है तब हमारा सेकंड स्टेप आता है सेकेंड स्टेप में हम Waterproofing कंपाउंड की कोटिंग करते हैं छत की सरफेस पे और जो हमारे पैरापेट वॉल है उसके कॉर्नर पर। Waterproofing कंपाउंड की कोटिंग करने से पहले आपको ध्यान देना है, जो भी आप Waterproofing कंपाउंड यूज कर रहे हैं उसका जो एक स्पेसिफिकेशन है आपको उसकी स्टडी कर लेना है, कैसे आपको Waterproofing कंपाउंड को अप्लाई करना है। तो यहाँ पर आप वीडियो में देख रहे हैं, हम लोग यहाँ पर डॉक्टर फिक्सिट का पेडिक्रेट जो यूआरपी है उसका हम लोग यूज कर रहे हैं। इसका जो स्पेसिफिकेशन होता है यूज करने का, इसकी जो डिटेल है आप देख रहे हैं यहाँ पर दी गई है। आप वीडियो देखकर इसके बारे में समझ जाएंगे और कैसे इसको यूज करते हैं वो भी आपको समझ में आ जाएगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक लीटर यूआरपी में हम 1.5 केजी जो है सीमेंट ऐड करते हैं। सीमेंट ऐड करने के बाद एक अच्छी कंसिस्टेंसी का हम सीमेंट की स्लरी बनाते हैं। जब आपकी सीमेंट स्लरी रेडी हो जाए तो आपको करना क्या है, जैसे हम लोग पेंटिंग का काम करते हैं उसी प्रकार आपको इसे अप्लाई कर देना है सरफेस पे ब्रश के माध्यम से। और आपको इसका दो कोट करना है। एक कोट करने के बाद आपको तीन से चार घंटे इसको छोड़ देना है जिससे ये थोड़ा ड्राई हो जाए। उसके बाद आपको सेकंड कोट इस पर अप्लाई कर देना है। और जब हमारा Waterproofing का काम कंप्लीट हो जाता है तो हमारा तीसरा स्टेप आता है। तीसरे स्टेप में हमें करना क्या होता है, सीमेंट मोटार की हमें लेइंग करनी होती है जहां पर हमने Waterproofing कर रखी है उसके ऊपर। और जो हमारा सीमेंट मोटार है उसका जो हम लोग रेशियो रखते हैं वो वन इज टू फोर का रखते हैं, जिसमें हमारा वन पार्ट सीमेंट होता है और फोर पार्ट हमारा सैंड होता है। और जो आप सीमेंट मोटार की लेइंग कर रहे हैं उसकी जो थिकनेस है वो पंद्रह से बीस एम एम तक होती है। और जब आप सीमेंट मोटार की लेइंग प्रॉपर कर लेते हैं तो उसके बाद हमारा चौथा स्टेप आता है। चौथे स्टेप में हमें करना क्या होता है, जो हमारे ये brickbat हैं उनकी अब लेइंग करनी होती है सीमेंट मोटार के ऊपर। जब आप brickbat की लेइंग करते हैं तो आपको ध्यान देना है, जो आपने स्लोप डिसाइड किया है उसी के अकॉर्डिंग आपको brickbat की लेइंग करनी है। और जो आपके brickbat हैं उनके बीच का जो ये गैप होता है आपको उसको भी मेंटेन करके रखना है। इनके बीच का जो गैप हम लोग रखते हैं वो पंद्रह से बीस एम एम तक रखते हैं। अगली चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने देखा है यहाँ पर लोग अक्सर गलतियाँ कर देते हैं। जो हमारी Brick Bat Coba की टोटल थिकनेस होती है हम लोग उसको एक सौ बीस एम एम से लेकर डेढ़ सौ एम एम तक रखते हैं। कई जगहों पे मैंने देखा है इसकी जो थिकनेस है लोग बढ़ा देते हैं। आपको थिकनेस को नहीं बढ़ाना है। अगर आप थिकनेस बढ़ाते हैं तो होगा क्या, जो आपके स्लैब का डेड लोड है वो भी बढ़ेगा और साथ में जो भी आप material यूज कर रहे हैं वो material भी आपका ज़्यादा लगेगा स्लोप को मेंटेन करने में। और तीसरी चीज़ इसमें आएगी, जब आपका material ज़्यादा लगेगा तो जो आपका सीमेंट मोटार है वो भी ज़्यादा कंज्यूम होगा, तो आपके रेट पे भी ये काफ़ी इफेक्ट डालेगा। तो आपको थिकनेस ज़्यादा नहीं रखनी है। तो जब हमारा brick bat Laying का काम कंप्लीट हो जाता है तो आपको करना क्या है, आपको इसको 24 घंटे के लिए छोड़ देना है, जिससे ये जो हमारा सीमेंट मोटार है उसके साथ ये प्रॉपर बॉन्डिंग बना ले। तो यहाँ पर हमारे चौथे स्टेप का काम कंप्लीट होता है। उसके बाद हमारा पांचवा स्टेप आता है। पांचवा स्टेप में हमें करना क्या होता है, जो हमारे brickbat हैं उनके बीच में जो ये गैप है 15 से 20 एम एम, अब इनको हमें मोटार से फिलिंग करनी होती है। तो जो हमारा मोटार का रेशियो होता है वो वन इस टू फाइव का होता है। अब इसी मोटार से हमें प्रॉपर इसकी फिलिंग करना है। और जब आपकी फिलिंग का काम कंप्लीट हो जाता है तो आपको फिर से करना क्या है, 15 से 20 एम एम के सीमेंट मोटार की आपको लेइंग करना है इसके सरफेस पे। और जो भी आप मोटार इसमें यूज कर रहे हैं आपको उसमें ध्यान देना है कि उसमें भी आपको waterproofing कंपाउंड मिलाना है। तो जो हम मोटार यूज कर रहे हैं उसमें हम डॉक्टर फिक्सिट का एल डब्ल्यू प्लस मिला रहे हैं, जिसका मिलाने का रेशियो जो होता है वो 50 के जी सीमेंट में हम लोग 200 एम एल मिलाते हैं। और जहाँ पर पैरापेट वॉल स्लैब की सरफेस से ज्वाइंट हो रही है तो वहाँ पर आपको करना क्या है, स्लैब की सरफेस से 300 एम एम हाइट तक आपको waterproofing भी करना है और इसको आपको कोबा की फिनिशिंग के साथ प्रॉपर इसको फिनिश भी करना है, क्योंकि लीकेज के जो चांसेस होते हैं यहाँ सबसे ज़्यादा होते हैं। तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा फिनिशिंग के टाइम। और जब हमारे सीमेंट मोटार की लेइंग का काम कंप्लीट होता है तो उसके बाद हमें करना क्या है, इसके ऊपर सीमेंट स्लरी की एक लेइंग करनी है और उसको प्रॉपर फिनिश कर देना है। सीमेंट स्लरी की लेइंग इसलिए हम लोग करते हैं, इस सरफेस को हमें नीट फिनिश करना होता है, तो इसलिए हम यहाँ पर सीमेंट स्लरी का यूज करते हैं। और जब हमारा नीट फिनिश का काम कंप्लीट हो जाता है तो हमें करना क्या है, सरफेस पे हमें ग्रुप काटना है। ग्रुप हम लोग इसलिए काटते हैं, अगर फ्यूचर में सरफेस पे अगर क्रैक्स जनरेट होते हैं तो जो क्रैक्स हैं वो बढ़े ना, इसलिए हम लोग इसमें ग्रुप काटते हैं। तो आगे मैं तीन पॉइंट के बारे में और बताने वाला हूं और तीनों ही पॉइंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट हमारा है क्यूरिंग, दूसरा है टेस्टिंग और तीसरा हमारा है Cost. क्यूरिंग करने के लिए हम सरफेस पॉन्डिंग करते हैं और पूरे सरफेस पे हम क्या करते हैं, पानी को भर देते हैं। अब जब हम पानी को भर देते हैं तो इसी के थ्रू हम क्या करते हैं, टेस्टिंग भी कर लेते हैं कोबा की, कहीं पे हमारा सीपेज तो नहीं हो रहा है। तो एक चीज़ आपको और ध्यान देना है, जो भी आपकी रेन वाटर की पाइप है या फिर आपकी कोई वाटर सप्लाई की पाइप है जहां से ये स्लैब में इंसर्ट हो रही हैं, तो आपको उसको भी चेक कर लेना है, वो प्रॉपर ग्राउट होने चाहिए, उसमें किसी भी प्रकार का वाइट्स ना हो। और जब आप कोबा कर रहे हो तो ये प्रॉपर जो है पाइपें फिक्स होनी चाहिए और इनकी प्रॉपर ग्राउटिंग हुई हो उसी के साथ। मैंने देखा है अक्सर लीकेज की जो प्रॉब्लम होती है वो हमारी रेन वाटर पाइप के थ्रू होती है। होता क्या है, हम तो कोबा कर लेते हैं, उसके बाद हम रेन वाटर की पाइप की फिटिंग बाद में करते हैं, तो ये गलत है। आपको रेन वाटर की पाइप की जो फिटिंग है वो प्रॉपर पहले ही कर लेनी है। जब आप कोबा कराओगे तो उसकी प्रॉपर ग्राउटिंग हो जाएगी एक साथ और वो प्रॉपर फिक्स हो जाएगी, जिससे फ्यूचर में जो लीकेज की प्रॉब्लम होगी वहाँ से वो नहीं होगी। कोबा की टेस्टिंग करने के लिए हम करते क्या हैं, पूरी छत पे चौदह से पंद्रह दिन के लिए हम पानी भर देते हैं। उसके बाद हम डेली जाकर उसको चेक करते हैं कहीं से सीपेज तो नहीं आ रहा है। अगर कहीं सीपेज आता है या कोई लीकेज हो रही है हमारी छत में तो उस एरिया को हम मार्क कर लेते हैं और उसको फ़ौरन रिपेयर कर लेते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको बताया कौन-कौन से हमारे material लगते हैं कोबा करने के लिए और जो कोबा करने का एक राइट मेथड है उसके बारे में भी मैंने इसमें एक्सप्लेन किया है। आगे हम समझेंगे इसकी पर स्क्वायर फीट Cost कितनी आती है। अगर हम बात करते हैं Brick Bat Coba की Cost के बारे में, तो जो हमारा Brick Bat Coba करने का Cost आता है वो एक सौ दस रुपये से लेकर एक सौ बीस रुपये तक आता है। और आपको इस वीडियो में मैं रेट एनालिसिस के बारे में नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो जो है वो बहुत लॉन्ग हो रहा है। तो मैं आपको अगले वीडियो में इसके रेट एनालिसिस के बारे में बताऊंगा कि एक सौ बीस रुपये और एक सौ दस रुपये कहाँ से आया है ये और कैसे हम इसका रेट एनालिसिस करते हैं, कितना हमारा लेबर का खर्चा आता है, कितना हमारा material का खर्चा आता है। तो इसको मैं डीप में अगले वीडियो में बताऊंगा। तो ये हमारा पार्ट वन वीडियो है और पार्ट टू वीडियो में मैं इसके रेट एनालिसिस के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों के जो डाउट रहे होंगे वो डाउट अब क्लियर हो गए होंगे। क्या-क्या चीज़ें हमें देखनी होती है जब हम Brick Bat Coba कराते हैं उस टाइम, और कौन-कौन से material की हमें रिक्वायरमेंट होती है Brick Bat Coba कराने के लिए। और आपको इस वीडियो को देखने के बाद चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आ रही हो तो वीडियो को आप Like करिए, Comment करिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करिए। और जो लोग अभी अपने घर का brick coba करा रहे हैं आप इस वीडियो को उनके साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में।